सबी विदार्चों का online classes में स्वागत है हम बात करते हैं next class में BA, BAC second है, paper second है, मानों गूबल है, जो second book है, तता unit third चाड़ रही है और unit third में है topic है अधिवास, अधिवास की बात करें, अधिवास जो है यह दो टाइप का होता है अधिवास, दो प्रकार से प्रसंट पूजाता रहता है इसमें gramid अधिवास तता सहरी अधिवास, तो हम इसको संबली तूप से एक प्रसंट में convert कर दिया है, देखो, अधिवास के प्रकारों से आप क्या समझते हैं, gramid अधिवास, वैस सहरी अधि क्यूशन बहुत बड़ा हो जाता है, इसके कारण 15 नमबर में gramid अधिवास, यानि अधिवास के प्रकारों से आप कैसो नहीं है, gramid अधिवास की बारे में समझाईए, इसके प्रकारों का तदा, फिर दुबारा प्रसंट में क्याता है gramid, वो सहरी अधिवास के प्रकारों अब देखो यहां प्रकारों अधिवास की बात करता है, मानऊ अधिवास, मानऊ भूमी का वहख़, जो मानऊ बसाव के उद्धες से प्रूप किया दाता है, मानऊ अधिवास कहलाता है, बुमी का वहेंबाद वहेंबाद जो किसके लिए मानव बसाओ के उद्धिस्दे से मानव बसाओ के उद्धिस्दे से परिफ्ट की अधिवास बनाए जाता है उसे क्या कहते है मानव अधिवास मानव द्वारा रचित उस रचना से है जो उसके रहने अध्वाकारे करने अध्वा अन्य आउस्दां के पूर्थी के लिए बनाई जाती है यानि मानो की किसी ना किसी आउस्दा उसमें रहने के आउस्दा या अन्य द्वारे करने के आउस्दा मैं पूर्टी रहे तो उसका अदिवास बनाए जाता है इसमें सभी प्रकार के गरों या आस्रमों को समलिद किया जाता है जैसे है अब मानौ अदिवास जो वर्गिक्रन है वो देखें वर्गिक्रन वर्गिक्रन की बात की जए तो मानौ बस्टियों का वर्गिक्रन निम्द पक्सों के अदार प्रके जाता है क्या जाता है नमबर फाइस जो रहे गए वो है इस्तिति के रुशा पहला है इस्तिति के रुशा है अदिवासा बस्टियों का विस्तार जितने मुबाग पर होता है उसे उस अदिवास का इस तरह लगा जाता है यानि जितने बड़े चेत्र में होता है इस्तित का मुतलब जितने चेत्र में इनका विस्तार होता है वो अधिवास के अंडर में यानि उस चेत्र में जितना अंडर जितने अंडर में वो अधिवास होता है उतने अंडर में उसका उसका चेतर कहला लक्ता है यह उसके अनुसार बस्तियां नेमने प्रकार के उसे बहुत को कोन सी है इस्तिधी की अनुसार इस्तिधी नुब्र पाइफ साती है वह वहилась नहीं अरौं के नंहीं MRS पठारी या प्रवत्य बस्तियां इसके बाद में है जीन तटिये बस्तियां फ़र्द है कोई समुदर तटिये बस्तियां समुदर तटिये बस्तियां तता वन प्रदेश ये बस्तियां बन प्रदेश ये बस्तियां तता मरुस्त लिए बस्तियां तो इस्तिति के इनुशारी पास प्रकार से है उसमें आगई मेदाली पठारी जीर समुदर तटिये बन प्रदेश ये तता मरुस्त लिए बस्तियां आप लिख लिए होंगे अब आगई गरों की मद्धिन दूर्यों के अधार पर मैं दूसरा प्रकार ले रहा हूं दूसरा है वो है बी नमबर गरों की दूर्यों के अधार पर गरों की दूर्यों के अधार पर खायश है वो है एका की बस्तियां एका की बस्तियां स्रेकिट है वो है बिक्री बस्तियां आप इनको सासा स्कार्डर हो तता तीजरा है वो है सगर बस्तियां यह हुए ही तीनों अब समय की विचार के अधार पर देखो समय की विचार के अधार पर सी आता है समय के विचार के अधार पर समय की विचार के अधार पर की तीन परकार की होती है सभाई के विचार के आदार पर तीन प्रकार किया पहली है वो है एस्ताइब बस्तिया एस्ताइब बस्तिया तता सेकेट है वो है मोस्मी तत्दी बस्तिया तत्दा थ्रड़ है वो है इस्ताइब बस्तिया थ्रड़ है वो है इस्ताइब बस्तिया यह unbelievably समय की विचार के आदार प्रत दूं परकार की बस्तिया होगे इसके बाद में हम लेते हैं बस्तियों के आकार की अनुसार मैं इसको मिटार हूँ आप लिख लिए होगे बस्तियों के डिया है बस्तियों के आकार के आदार पर आकार के आदार पर यह है यह पांच प्रकार की इसमें फाइट है वह है पुर्वा सेकेंड है वह है ग्राम तदा थर्ड है वह है कस्पा फॉर्ड है नगड़ फिफ्ट है वह है महा नगड़ यह बस्तियों के आकार के अदार पर हो गया अब अब बात करते हैं बस्तियों के आधर्थी के अदार करते हैं करते हैं आधर्थी के अदार पर अने परकार किये रेखिये पर्दी रूप तता दूसरा है वो है प्रतागार पर्दी रूप थार्ड है वो है आरिये पर्दी रूप फॉर्ड है वो है कि पुल्यागार पर्दी रूप तता प्रता है वो है व्लॉप पर्दी रूप शेक्स है वो है चोग मट्टी पर्दी रूप अगला है तीर पर्दी रूप तारा पर्दी रूप तारा हो गया मदू छक्ता हो गया सीड़ी पर्दी रूप हो गया तता प्रतिये पंगा पर्दी रूप हो गया तता प्रतिये पंगा पर्दी रूप तर्टी यह पंगा पर्टी को तो यह हैं मैंस्तियों के आकर्दी क्या दाथ है यह प्रकार्दी 11 यवदादी आपने उतौर लियोगा में मिडा रहूंगे अब बात करते हैं बस्तियों की विबिन कार्यों के अदाथ पर विबिन कार्यों के आदार पर कार्यों के आदार पर लेते हैं वह हैं फैस्ट है वह है ग्रामिल बस्तियां ग्रामिल बस्तियां सेकिंड है वो है नगरिय बस्तियां ग्रामिल बस्तियां और दूसरा है नगरिय बस्तियां आप है बस्तियों की विकास की आवस्ता के अदार पर बस्थियों के विकास की अवस्ता क्या अलाखत है युकास की अवास पागिया आगर प्रस्तिव की पर हो है परकार है उपार है पहला जन्मावस्ता सेक्ट है वो सेश्वावस्ता अगला है तीसरा वो है बाले अवस्ता फॉर्ट है वो है की सोरा वस्ता अगला है वो है प्रोडा वस्ता अगला है प्रोडा तर वस्ता और अगला है साथमा व्रडा वस्ता व्रडा वस्ता यह बस्तियों के विकास के आदार पर अब बात करते हैं ग्रामिट बस्तियां इसमें निवासी अपने जीवन व्यापन के लिए बूमी के विद्वान देखो ग्रामिट बस्तियां ग्रामिट बस्तियां इसमें निवासी अपनी जीवन व्यापन के लिए बूमी के विद्वायन पर निर्पर रहते हैं पूमी पर कर्शी कारिय बढ़ी पर रहते हैं तता अधार निवाजियों का मुक्य उद्धम कर्शी करना परसुपालं करना तता मतस्य पालन लकडिय काटना आदी है इनका जीवन एक परकार से ग्रामिट सवरूक लिए होता है इनका लिए सवरूप है वह ग्रामिट सवरूप लिए होता है क्या कारी रहता है करसी परसुक बालन तता वीविन परकार के मतस्य बालन तो इसे जो इसके परती रूप है यह पारस परिक दूरी के अदर आता है ग्रामिट बस्तिया है वह पारस परिक दूरी के अदर पर तो इनमें है पहला है वहारे सगन बस्तियां सगन बस्तियां अब सगन बस्तियों के अदर देखो कि इस परकार पी बस्तियां में मकान या जो उडियां पास पास सटे च्टे वह रहे जिस परकार दे एक ये चित्र रहे इसमें यह रास्ता है एक रास्ता इधर से जा रहा है यू रास्ता जा रहा है और यू जा रहा है अगर यू पट्टिया है को इस परकार से विल्कुल सरक्षित मिलेगी यानि यह यानि यह सयूत रूप में जो पुरुआ है यह सयूत रूप में पाई रहे हैं तो क्या है सयूत तो यह बस्तिया किस प्रकार से पाई जाएगे सयूत रूप से तो इस प्रकार की बस्तियों के मकान है वो जो पुरुआ है वो पास पास होती है पास-पास जोपडियां या मकान होते हैं मकान पास-पास भी पाए जाते हैं फ्रेंच और ट्रिवार्था ने इन्हें निउष्ट बतियां है सगन बस्तियां का विडाल डास ने इन्हें पुंजित बस्तियां पिडाल दार ने कहा कि यह पुंझीत बस्तियां है गूंझीत बस्तियां है को अब को भी स्कहार के अदार पर निंद्ड बेथ हैं अभिए परकार की वोती है देखो इसमें भाइज है वो है पुर्वा है पुर्वा पुर्वा ये सबसे छोटे आकार की सगन बस्ती होती है सबसे छोटे आकार की सगन बस्ती क्या हुत ये पुर्वा दूसरा है वो है गाहन तो उसे बड़ी पर गस्पा उसे बढ़ा फिर नगर नगर में सामाने नगर मेट्रोपोलीस नगर और मेगा पोलीस अलग परकार के नगर आद अब बात लगे दूसरा है वो है स्वुख्ष सायों के बस्तियां सायों के बस्तियां इस प्रकार की बस्तियां एक गाउं में के साथ उसके एक दो पुर्वे भी होते हैं यदि किसी गाउं का कर्सी मुझे छेतर का भी बिस्तित है तो गाउं के कुछ परिवार उनकी खेज गाउं से दूरी पर रहते हैं वे इंच चोटी बसलिते और बसा लेते हैं, इससे हेलेट कहते हैं यानि मालों ये गाहों हो है, और गाहों पर पुम्स धूरी पर क्या है और यहां पर उन्होंने क्या बना लिया? तो यह क्या कहलाएगा है वैलमेड ततार यहां पर बसलित बिलकुल सगन रहती है इनके आसना इस गावं के सेंग ब्रूप में बनी होती है रिपनी होती है तो इन बस्टिक को क्या पिर आए? तता इस गाउं को मिलकर क्या करा आप कर अपके क्वख्णित बस्तियां देखो तीजरी आप खंडित बस्तियां आप पस्तियां यह यह इस परकार की बस्तियां दिन में अलग-अलग वह वाश्वक्राइए एक ही बस्ति के अंदर ईक दूसर के नीगट बसे हुए ढाशा कोिपो है यहरे इस में क्या और रहता है कि यह बैद यहां पर कोई बर्स लोग तदा इसे निकलने वाले अक राभ पर भने हुए हैं इस वरकार की जो बस्तियां है वो अपन्डित बस्तियां कहलाती है अब है वो है एका की बस्तियां फॉर्ट है वो है एका की एका की बस्तियां या इन्हें बिक्री या पन्किन बस्तियां बोला देता है कर्सी ग्रय है अब बस्तियां हो एका की बस्तियां हो है इन बस्तियों में अलाग बस्तियां कहलाती है इस तारी भास्तियां एक दूसरे पर बसी हुए जिस परकार से ये रास्ता बिल्यानी कौस सीधा है तो यहां पर इस रास्ते पर इस रास्ते पर तक यहां पर जहां पर यह pasoड़ wholly आरब की खेत यह बीच में के खेत आ सथ है तदा यहां पर क्या रहते हैं मकान यहां पर बसी भी रहती है बस नहीं है यहां पर मान लो इस प्रकार की जो पस्ती है यह फारे में स्टेंड होती है कि इस पर हमें में स्टेंड होते हैं तो सभारे में में ढूब जाती है अब ग्रामीन बसốn 錯 विनमबर एक ग्रामीन बस्तियों परती रूप यह तो कि और वो है इन बस्टियों की आकर्दी के अनुसार होते हैं ग्रामिट बस्टियों की मुक्या आकर्दी रूँदेखो यह पहले रेखिये परती रूप फश्ट है रेखिये परती रूप रेखिये परती रूप इस परती रूप में किसी एक शड़क या नदी के किनारे बसी हुए मकानों की बस्टिया रेखिये परती रूप में होती है इन मकानों के दौरा शड़की और होते हैं यानि मकानों की जो दौरा है वो शड़की तरफ होते हैं ड़ाण साडक से सटाल वे सयुम्त रहते हैं इस ही वस्चों को दिन गला कर सुङ्द्राइब राषे यह पना है ₤ यह इसका उद्राण लिता है तो जीला मेरट जो तरपरदेश का है वो मेरट में गोविनपुरंग्राम कॉइन पूर्ण पूर्ग्राम में विए है है इस परकार की रेखें पर्ति रूप पाए जयता है आख प्राओं द्रेंगे में पर्ति आख है है आख में अब बना लेजिए अब है जो पर्टी पर्ति रूप दूसरा है वह है चोप पठी पढ़तेरूप चोप पट्टी पट्टी रूप में है यह नहीं इसको बहुते चेकर बोडर पेटा हैं मेदानों में जो गाओं में दो मार्गों के मिलाने के चोपाली याक रोज पर बसने परारू होते हैं इन घाओं की गलिया मार्गों के साथ मेल खाती है आयतकार परितिरू में बनने लगती है जो परजबर लंग उत होती है ऐसे गाओं की बस्टी जोपढ़िता पर्टी परतिरू केलाती है जैसे मेरण जिले में गेश्दपूर, रेवरिखास, आजी गाजियाबा जिले में जिंबावली चता बाप्रूगर च्छाम, उचेरा अब है आरिये तिर्जा परतिरूप, तीसरा है वो है आरिये तिर्जा परतिरूप अरिये तिर्जा परतिरूप में यह है इस परकार के परतिरूप में गाओं में कई मारग आकर मिलते हैं, जैसे मानलो यह है तो यहां पर कई मारग आपस में मिलेगे यह क्या है, मारग और यह क्या हो जाता है, गाओं कई मारग आपस में अगर मिलते हैं, अन्य गाओं के लिए कई दिसाओं में मारग जाते हैं, तदा यह अन्य गाओं हो जाते हैं यहां पे जिसे ही गाहों गया यह अन्य गाहों पिर इसके इससे भी जुड़ी रहती है अन्य गाहों इससे भी कोई गाहों जुड़ा रहता है यहां पे तो ये गाउं अन्य चेत्रों में जुड़े रहते हैं तो मकानों के सामने वर पीड की और मारव होते हैं ये सभी मारव आपस में गाउं में आकर मिलते हैं ये से परती रूप को मकड़ी जाल इसे मकड़ी जाल परती रूप भी कहते हैं मकड़ी जाल परती रूप मकड़ी जाल परती रूप भी कहते हैं तेजे बारत पाकिस्तान चीन में 35% संग्या इस परकारी किये बारत पाकिस्तान में इस परकार की मिलती है बारत पाकिस्तान में 35% बारत में बियार एंपी हरियाना राजस्तान में परते एक जिले में इस परकार के परती रूप पाये जाता है अब बात करते हैं वो फोर्ट है वो है फिर्बुजा कार पैटे है इस परकार के परती रूप में इस थानों पर होता है जहा कोई शडग या नहर दूसरी शडग या नहर में जाकर मिलती है पर अंतु क्रोज नग्रे से गाह punya शडग को एक मोर्त फिले ने ते जिसे मालों इस परकार है कि क्या होता है कोई निकलती है और इसके आसपास यहां पर इता है यह वर्टा काटन जए तो यह क्या रहता है यह हम देखें वह हैं वर्टा कार पेट है वर्दागार पर्तिरूम इस परकार के पर्तिरूम में किसी वर्दागार जीर या तालाव के चारों और बस्तिवे गाउन को वर्दागार पर्तिरूम करते हैं जिसे बीम तालब की बस्ती समरोते इसके तालाब जिसे मालों यहां पर कोई तालाब है बनावा पुकर है यह मी ताकार का तालाब है और इसके चारो और पेलिवी बस्तियां कर और ये बस्तियां तो इस प्रकार के पाई जाने वाली बस्ति क्या धाएगली वड़ागार प्रति रूप की बस्ति कहता जो देर के भरेग़ा से ओा परतिलों में गाहों के किसी अंत्रीव के सीरे पर या नदी के नुकिले मोडों पर बसे होते हैं इसके अगर बाग में मकान बिल्कुल ऐसे मकानों की संक्या काम वह प्रश पाग पर बढ़ती जाती है जैसे कमन्यक मारी ग्राम उड़ी सागी चिलका प्रदेश में ग्राम अब देवो तीर प्रदेश के इस प्रकार निकोना कार अब यहां में क्या है इस प्रकार शेयर पाई जाती है यहां वस्तिया इसके तदा इस चेटर में पाई जाएगी ने आए इस परकार में जो बस्टियां पाई जाती है ये कहलाती है वो तीर फुर्टिरू बियार की गंड़ा नदी के मोड़ पर तदा केरल में मुतार अधी ग्राम होने यानि खंपाद की खाड़ी में इस परकार के अलेक ग्राम है यानि अगर बहुत है या जिसी दोनों तरफ कोई नदी है या कोई भी जो छेतर है वहाँ पर इस परकार की पाई जाती है अब है तारा परतिरू साथवा है वो है तारा परतिरू तारा परतिरू गाई इस परतिरू में ग्राम परारण में अरिये तता दिर्जा परतिरू में होते हैं और बाद में ये बढ़ते बढ़ते बाद की और मार्गों की तरफ फेल जाते है ये बाहर की और फेलते मकान बसने के बाद में ग्राम तारा का परतिक हो जाता है जिस बरकार चें कहा से स्टार्ठ कुआ यहां कर लो कोael है फिर वो दीरे दीरे इस चत्र में भेल तपील गया फिर यहां पे इसके बास में प्रनां का यह श्रू vendi यां रही का लिए Ubich अ कि नियुग हए कि यह तारा उपरति रूप बजदी के लज़्जे से यूपी में डहाना यूपी में डेहाना तता बठोना गांड बठोना ग्राम है तता यह अब आने मिद्या आना कार अगला है अने मिद्या अना कार इस परति रूप में ग्राम में है जो किसी मारा के निर्वार्ण से पूरुवे ही बसे हुए रहते है परते गर उस इस्तान पर बस गया है जहां उसकी स्वामी की सुईदा होती है यानि जैसे किसी खेड उपर है मालों वहां पर रास्ता ही नहीं है और वहां पर जाए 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 पर सुईदा मूली और वहां पर बस गए बाद में मारक बनाने में बाद में मारक बनाते हैं तो इसके आकरती एनियमित हो जाती है जैसे मालों यहां पर रहे और यहां पर रहे यहां पर बसती सी बना लिया यहां पर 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 बना लिया यहां करती हो जाती है कि यानि में मारत क्या बनाई जाते हैं बात में बनाई जाते हैं यह मारत पहले बतार अगेरा बनाई तो यह हो गई अब यह सूरी स्ट्रिंग परती हूँ सूरी स्ट्रिंग परती रूप यह फिर जो टी वारता नहीं इस परकार की परती रूप को परकाशित किया इस परती रूप में ग्राम किसी नदी किये प्राकर्दी कुल के बांद या टटके पास में बसी वी रहते हैं इसमें कटक सिकर पर बनी हुई कि शडग किसी और से मकान बसे होतें जिसा आपाण की नीच्छले चेत्र जिसे महा नदी, गोदावरी, कर्षणा नदी डेल डाउं में इस पर्कार के ग्राम पढ़ती रूप पाय जाते हैं हिमाले के पाथ ग्राम शित्रों में यानि जो डेलटाई प्रदेश से वहाँ पे पाय जाते हैं अगला है, वो है सीडी पढ़ती रूप सीटी पढ़ती रूप इस परकार के पढ़ती रूप में ग्राम परवती डालों पर होते हैं यानि यह परवती डाल है तो यहां पर ग्राम बसे रहते हैं यानि इस चेटर में गाउं बसे रहते हैं तो वो क्या कहला हैं यह सीटी पढ़ती रूप में बने होते हैं तता तुझ डाल के नुशार विविन उचाईंग और तलो पर बनिये होते हैं अलगल अलगल तलपिये मीनय आरुटी す रही उस्त्राव अगला है उना बको के परति पड़िरूम अगला है चोकोल पर्थिरूप चोकोल पर्थिरूप इस परकार का पर्थिरूप में ग्राम मरुस्कलों और अर्थमरुस्कलों में बसर होते हैं इनके मकान बहुत होते हैं गाहों में बहुत बार चार्थवारी भी कही नहीं होती है मकवानों में बहुत उचा इसलिए बनाया जाता है कि चारों और दुखानों से और सकुरों से रक्षा की जाए अगला है वो है मदू छत्ता पर्तिरूप मदू छत्ता पर्तिरूप इस परकार के पर्तिरूप में ग्राम जंजातियों के लोग बनाते हैं दक्षिनी बारत में टोड़ा लोग तता दक्षिनी अफ्रिका में जूलु लोग दक्षिनी अफ्रिका में टोड़ा तता जूलु लोग इस प्रकार का बनाते हैं आंदर परदेश के समुद्रिय तर्ठीय चेत्रों में निवासी वद्यों को निर्वय लेने वाले मच्वार और लोग इस मदू चलता आकार कर परतिरू बनाते हैं यहां पर बिल्कुल सी बस्तियां पाई जाती हैं। इन छित्रों में जो बस्तियां पाई जाती है वह अर्थ कर्णों यानि रास्ते कि एक तरफ नदी ठटों पर बसे हुए ग्राम, वर्तगार परतिरूप के होते हैं यह उत्री बाग में गंगा यह उना गोंती गागला कोशी सोन आधी नदीयों के टैस्टो पर भस्थिर्उक होते हैं अन्य परती में मकडी जार परती में एड़ा में परती रूप अन्य परती रूप में पहला हैं अनुमारत बस्थि सहरी अदिवास सहरी अदिवास के फैश्च है वो है अनुमारत बस्ती अनुमारत बस्ती इस परकार की बस्ती में सड़ा की किनारे को यह किया दो दुगान यह पर आने जाने वाले लोगों की चाई चलपान की लिए होती है यहाँ कोई होटल या रेस्तरा भी होता है अनुमारत बस्ती दूसरा है वो है नहँरियए पुरुआ नगरी पुर्वा इस परकार की बस्ती में 20 से 150 मानों जन सक्या होती है इस परकार की पुर्वा USA में पाई जाते हैं ये USA में पाई जाते हैं तदा ये बस्ती है सड़क किनारे थार्ड है वो है नगरी ग्राउं इस परकार की जो 150 से 500 मनुस्यों मानों तक बस्ती में पाई जाते हैं और इस परकार की ये USA में पाई जाते हैं अब वो है बोल्ट कस्वा कि इस परकार कीज़न से क्या पाई जाती है यह आप 500 से 40,000 तक जनसिंग्या पाई रखी है यह आबादिक केंदरिया करते से बारत में गंगा यमुना दौा बारत में गंगा यमुना दौा अब है नगर की बात करें नगर इन जिन इस्तानों पर जनसिंग्या 50,000 से एधिक होती है यानि यहां पर जनसिंग्या 50,000 से आतिक होती है नगरों में उन छेद्रों में यह पाई रती है उप्यूकती सुविदाई यहां पर उपस्तित होती है अगला राए मान अगर मान अगर जिन इस्तानों की जनसिंग्या 10,000 से अधिक होती है 10,000 से अधिक जनसिंग्या 10,000 से अधिक जनसिंग्या होती है उन इस्तानों पर यहां पर व्यापारिक राजदानी होती है तता ज्यापारी मंडी भी होती है ज्यापारी राजदानी निवार मंडी भी होती है तो बड़े चेत्र में मुखे रूप से होता है अब अगला है सन्नागर इस पेट्रिक गेडीज ने सन्नागर की स्ताबना दी थी इसमें कई ठेटे हुए मारक प्रसपर मिलकर एक हिकाई बनाते हैं एक हिकाई बनाते हैं एक हिकाई बनाते हैं कस्पे परसपर मिलकर तता नगरीवी से कोल करता इसका अगला है मेगो पोलिस मेगो पोलिस मेगो पोलिस मेगो पोलिस अतियन बड़े नगर होती है जिनकी जन से क्या पचास लाग प्राय होती है जन से क्या इसमें टोक्यो निवार आधी प्रकार के ग्रामिट पाई जाते हैं मपो ने विसान लगरों को मेगा पोलिस की संग्या दी है यह था नगरिये द्रेश्ची के नुसार जोय सहरी के अब इसके नगरे विन्यास की द्रेश्ची से चेकरबोर पढ़ती रूप बरताकार पढ़ती रूप अरिये भारा परती रूप मिष्रीत परती रूप खडी परत čिरूप करेकर रेखिये यह पंगा घीये देख शर्वलस उप नधी नगर जीत तटिय नगर बंदरगाय नगर मैदानी नगर पठारी नगर परवती नगर तदा मरुद्या तदा परवती अगर वेवसाई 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 पढ़ती रूप तीजरा परिवेल नगर नगर पढ़ती रूप अगला है परसाशनी नगर तता अगला है सेटिंग नगर मतस्य नगर परिएटन नगर परिएटन के अंदर नगर कीड़ा इसके लिया मनोरंजन इसना जैसे आपू वगरा सिंबला देखा जाता है सेटिंग नगर में सिंगापूर साहुनी वगरा देदी जाती है व्यापारी नगर में देखी जाती है लंदन उंगोई वद्यकू अने परकार के प्रसासनी नगर है तो इस परकार से हम जो नगर है उनको अलग अलग बागों में बाढ़ सकते हैं ठीक हम धन्यवाद अगले नेक्ट के लिए धन्यवाद